सीवान के पुरबाजजेडी सांसद मुहमत शहबुद्दीन के बेटे से जुड़े हुई है मिली जानकारी के मुताबिक उसामा कुराजसान की कोटा से पुलिस ने गिरफतार कर लिया है पुलिस ने उसामा के साथ साथ दो और लोगों को भी गिरफतार किया है दरसल उसामा अपने दोस्तों के साथ कोटा की रामकंज मंडी में था जहां से पुलिस ने उसामा को गिरफ़तार किया उस पर शांती भंग करने का रोप है उसामा दो साथियों के साथ बिना नंबर की गाड़ी से चा रहा था शांती भंग की धारा 151 में उसे गिरफ़तार किया गया है हाला कि अभी तक अधिकारे कुष्टी नहीं हुई है उसामा शाहाब पर सिवान में दो और मुतिहारी में केस दर्ज है उसामा शाहाब को कोटा ग्रामीन की रामगंज मंडी थाना पुलिस ने गिरफ़तार किया है बताया जोरा है कि शांती भंग करने के आरोप में उसामा को गिरफ़तार किया गया है उसामा अपने दो साथियों के साथ बिना नंबर की गाड़ी से चा रहा था गरसल 6 अक्टूबर को हुसाइन गंज थाने की छप्या गाउ में जमीन को लेकर विवाद हुआ बताया जोरा है कि 42 कठ़ जमीन को लेकर दो पक्ष आमने सामने आ गए थे जमीन मालिक अभी शेक कुमार ने हुसाइन गंज थाने में मामला दर्श कराया इस मामले में उसामा और उनके करीबी सलमान साहिद चार लोगों को नामजद और बारा ग्याद को आरोपी बनाया गया था वहीं खान प्रदस पर गोली चलवाने का भी आरोप उसामा पर लगा था दरसल 5 अप्रेल 2022 को खान ब्रदस के रईस खान पर गोली बारी हुई इस मामले में उसामा शहाब समेट 8 लोगों को आरोपी बनाया गया था मामला सामने आने के बाद शहाब उद्दीन की पत्नी हीना शहाब ने कहा था कि ये राजनितिक वर्चस को लेकर किया जा रहा है